इंसानी दिमाग, प्रकृती द्वारा बनाए गई दुनिया की सबसे जड़ील और तेज मचीन ये ही वो अंग है जो इंसानों को जानवरों से अलग करता है पर क्या आप ये जानते हैं कि दिमाग के खुद के कुछ डरावने रहसे आईए जाने क्या आप दिख रहे हैं फैक्ट जिनी नमबर एक आपकी दिमाग के सेल कैनिबल यानि की नर्भुक्षी होते हैं आपका दिमाग शरीर की करीब 20-25 प्रतिशत उर्जा इस्तमाल करता है और सदेव भूका रहता है अगर आपका पिट भरा ना हो और शरीर में परियापत उर्जा ना बन रही हो तो दिमाग उर्जा के लिए अपने ही अंदर के सेल्स तो खाने लगता है ज्यादा सुने से आपका दिमाग पागल हो सकता है ज्यादा सुने से आपके दिमाग जल्दी बुड़ा होता है क्यूंकि सोते वक दिमाग की एक्टिविटीज यानि की गतिविधियां बढ़ जाती है आपने महसुस किया होगा कि ज्यादा सोक रफने से आप नींद और जागे हुई की बीच की स्थेतिय में हो जाते हैं जिसे आप आलेस कहते हैं आपका दिमाग कभी भी भर्हम पैदा कर सकता है दिमाग के अंदर ऐसे केमिकल्स मौझूज होते हैं जो कि आपको उन चीज़ों को भी दिखाने और महसूस कराने की शमता रखते हैं जो वहां है ही नहीं इन केमिकल्स को इनसान अलग-अलग तरीकी के ड्रग्स लेकर उत्तेजित कर सकता है पर कभी का बार ये केमिकल्स खुद ही अक्टिवेट हो जाते हैं जैसे कि कभी का बार नीम से उठने के समय आपको एकदम असली दिखने वाले सपने आते हैं नमबर चार जो भी आपको आखों से दिख रहा है वो असली दुनिया नहीं है आखों के बर्दे पर पढ़ने वाली रोशनी दो आयमी यानी टू-डाइमेशनल होती है और हम रहते हैं तीन आयमी यानी टू-डाइमेशनल दुनिया में तो दिमाख आखों से मिल रही इन टू-डाइमेशनल पिक्चरों को अंदादे से तीन आयम में बदल देता है और फिर आपको दिखाता है यानि कि जो भी आपको दिख रहा है वो सिर्फ आखों का नहीं पर आपके दिमाग के दौरा पैदा किया गया भ्रम है दर्द एक शारीर एक चीज नहीं पर दिमाग दौरा पैदा किया गया भ्रम है इंसानी दिमाग में दर्द भापने वाली कोई शिकाएं नहीं होती तभी तो ब्रीन सरजरी की टैम में इंसान ज़्यादतर होश में रहता है दर्द के सिंगनल दिमाग शरीर को तभी भेजता है जब उसे ये लगता है कि आपकी जिनगी को ख़तरा है पूरे शरीर में दर्द की भावना भेज सकने के बावजुत दिमाग खुद अपने आपको दर्द से दूर ही रखता है नमबर छे, दिमाग बहुत ही मतलब यांग है खत्रा पैदा होने पर इंसान को छोड़कर दिमाग पहले खुद अप्रा बचाव करता है कोई मानसे कागात पढ़ने पर दिमाग उस वाक्य को ही अपने से मिटा देता है और उस वाक्य के साथ-साथ वो सारी यादे भी मिटा देता है जिससे लोगों में कभी गुबार मेमरी लास की घटना हो जाती है गहरी चुट लगने पर दिमाग अपने से ज़रूरी हिस्सों को चालू रखकर बाक्यों को बंद कर देता है जिससे दिमाग चालू तो रहता है पर इंसान को मम में चला जाता है हर इंसान के लिए समय की तेजी उसके दिमाग पर नजभर करती है हमारा दिमाग अगर किसी चीज़ पर अपना ध्यान केंद्रित करने लगता है तो फिर उसके लिए समय जैसी वस्तु कोई माने नहीं रखती इसलिए तो आपको अच्छी लगने वाली चीजें कहते वक्त आपको लगता है कि थोड़ी देर ही हुई है जबकि घंटे बीश चुके होते हैं और अच्छी ना लगने वाली चीजें मैं ऐसा लगता है कि कितने गंटे हो गए हैं जबकि हुए कुछ मिनिट ही होते हैं साती साथ दिमाग को किसी चीज में मजा आने लगता है तो फिर वो अपना ध्यान कहीं और भिड़कने नहीं देता इन सब बातों से ये पता चलता है कि किसी का भी दिमाग उसके वश में नहीं है पर हम अपने दिमाग के वश में हैं पर अगर हम किसी तरीके से अपने दिमाग को काबू में पा लें तो दुनिया जी सकते हैं आपको क्या लगता है नीचे कमेंट करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथी साथ ऐसे मसेज़ार वीडियो दिखने के लिए हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करना ना भूलें ये एक दम फ्री हैं मिरते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अलविदा